Hey guys, welcome to my youtube channel. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं हूँ रेनू। आज आप लोगों के साथ share krne wali हूँ मैं बालों पे कंघी कैसे करते हो और ऑयल मसाज कैसे करते हैं, जिससे कि आपके बाल अच्छे से खींच भी जाएंगे और झड़ेंगे नहीं। तो ये जो मैं वीडियो आज आप लोगों के साथ share कर रही हूँ, ये मेरे एक सब्सक्राइबर के कहने पे share कर रही हूँ, क्योंकि ज़्यादातर मेरी वीडियोस Makeup से रिलेटेड ही होती है या फिर नॉर्मल हेयर स्टाइल होती है। तो मैं अपने बालों पे कंघी और ऑयल मसाज कैसे करती हूँ, तो सबसे पहले मैं अपने बालों को हमेशा ज़्यादातर, चाहे डे हो नाइट हो, ज़्यादातर मैं अपनी चोटी ही बालों की बना कर रखती हूँ। उसके बाद जो है मैंने अपनी चोटी ओपन करी। ओपन करने के बाद दो पार्ट पे अपने बालों को किया। दो पार्ट करने के बाद मैंने अपने बालों को अच्छे से लेयर किए, जिससे कि बाल जो उलझे हुए थे वो सुलझ गए। दोनों पार्ट के बाल आपको सुलझाने हैं। मैंने अपने बाल सुलझा लिए हैं। उसके बाद मैंने कंघी लिया है। कंघी मेरे पास बड़े स्पेस वाली है। आप जो भी यूज़ करते हो कंघी, आप उसी से करें, चाहे छोटे स्पेस वाली या फिर बड़े स्पेस वाली। आपको हमेशा कोशिश यही करना है कि अपने लेंथ से स्टार्ट करें बाल को खींचना, क्योंकि स्कैल्प से आप स्टार्ट करेंगे क्योंकि बाल उलझे हुए होते और उलझ जाएंगे। तो हमेशा स्टार्ट अपने लेंथ से करें और भी अच्छे से बाल खिंच जाएंगे, आपके बाल ज़्यादा टूटेंगे नहीं या झड़ेंगे नहीं। मैंने दो पार्ट करके अपने बालों को सुलझाया और कंघी किया अच्छे से। देख सकते हो मैंने अपने बालों को कैसे खींचा है, जिससे कि बाल बहुत ही आ, कम ही टूटे हैं, बहुत ही कम, कहने का मतलब दो चार ही सिर्फ। उसके बाद मैंने हॉट ऑयल लिया है। जो भी आप ऑयल यूज़ करते हो, मैं तो कोकोनट ऑयल यूज़ करती हूँ। अपने लेंथ से मैंने स्टार्ट किया है oiling करना। और पहली बात तो ये है ना कि मैं ज़्यादातर oiling करके ही रखती हूँ, पर मुझे ये वीडियोस बन, आ, ये वीडियो बनानी थी, इसी वजह से मैंने सिर्फ लेंथ पे लगा कर ही रखा था, स्कैल्प पे नहीं। तो ये वीडियो के लिए मैंने स्कैल्प पे नहीं लगाया था, तो मैंने अपने लेंथ से स्टार्ट किया है oiling करना। धीरे धीरे oiling करना है, ज़्यादा ज़ोर दे करके नहीं करना है कि खिंचाव पड़े उंगलियों में, क्योंकि बाल बहुत फंसते हैं। चाहे वो आप लेंथ में कर रहे हो oiling या फिर स्कैल्प पे, आपको बहुत ही हल्के हाथ से करना है। उसके बाद मैंने अपने स्कैल्प पे स्टार्ट किया oiling करना, अपने बालों को पीछे ले जा कर के।
आगे से स्टार्ट करना है अपने ऑयल को लगाना और बैक तक लेकर के जाना है। हल्के हाथ से फिंगर टिप्स के हेल्प से आपको ऑयल मसाज करना है। आप कोशिश यही करें कि हमेशा जब भी आप oiling करें तो हॉट ऑयल ही लें, क्योंकि बहुत ही अच्छा होता है। कोई सा भी आप ऑयल यूज़ करें, हमेशा हॉट ऑयल ही लें। पर हाँ, आपको कभी भी कैस्टर ऑयल गर्म नहीं करना, क्योंकि वो आपको सूट नहीं करेगा, नुकसान करेगा। कभी भी कैस्टर ऑयल को गर्म नहीं करते। डबल मेथड से आप उसको गर्म कर सकते हैं, जैसे कि आप जो भी तेल बना के लगाते हैं या फिर नॉर्मल जो भी है, पर कभी भी आप उसको गर्म ना करें डायरेक्ट। देख सकते हैं मैंने कैसे तेल लगाया, बहुत ढेर सारा मैं तेल लगाती हूँ, कभी भी कम नहीं लगाती। हल्के हाथ से मैंने अपने बाल पे मसाज किया है। उसके बाद मैंने अपने बैक पे स्टार्ट किया oiling करना। फिंगर टिप्स के हेल्प से आपको oiling करना है और हल्के हाथ से करना है, वरना आपके हा वरना आपके हाथों पे बाल फंसेंगे। बाल फंसने की वजह से खिंचाव पड़ेगा, खिंचाव पड़ने की वजह से आपके बाल टूटेंगे। तो बहुत ही हल्के हाथ से ऑयल मसाज करना है। ऊपर से स्टार्ट करते हुए मैंने अपने लेंथ पे हल्का हल्का मसाज कर, मसाज क्या मतलब वही ऑयल जो है लगा दिया है, क्योंकि ज़रूरी होता है ना ऐसा करना, नॉर्मल सी बात है। उसके बाद मैंने अपने बालों को अच्छे से समेट करके बन बनाया। बहुत ही ज़्यादा खिंचाव दे करके आपको बन नहीं बनाना है। कभी भी आप oiling करो या फिर विदाउट oiling के हेयर होते, कभी भी आप ज़्यादा टाइट चोटी या फिर बन ना बनाएं। बालों में बहुत खिंचाव पड़ता है, खिंचाव की वजह से आपकी जो हेयर लेंथ होती है स्कैल्प खुलती चली जाती है और बाल आपके ऐसे लगते हैं जैसे सारे के सारे झड़ गया हो। तो बहुत ही ढीली चोटी या फिर नॉर्मल ढीली ढीली चोटी बनाए, एकदम ढीली नहीं मतलब ढीली, और अच्छे से बन मैंने बनाया है। देखिए कितना मैंने कम अपने बालों को फोल्ड किया है, क्योंकि ज़्यादा फोल्ड करने से बालों पे प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम ये है कि झड़ते हैं, जितना मोड़ूंगी वो वैसे ही बन जाएंगे और फिर खींचते टाइम प्रॉब्लम होगी या धुलते टाइम।
आपको oiling करने के बाद हमेशा एक घंटे के लिए, जब आप नहाने जाते हो उसके पहले एक घंटे के लिए, एक घंटे पहले oiling मसाज कर लें या फिर ओवरनाइट भी आप लगा सकते हो। ओवरनाइट लगाने के बाद आप डे में वॉश कर लें और इसी तरीके से आपको बाल खींचने कभी भी ऐसे नहीं कि बस स्कैल्प से शुरू किया, लेंथ में ले जाना है और ज़ोर दे करके, वैसा कुछ भी नहीं, बस हल्के हाथ से लेंथ से स्टार्ट करना है आपको बाल खींचना और ज़्यादा ज़ोर दे करके नहीं। बन बनाने के बाद मैं हमेशा क्या करती हूँ, अपने फोरहेड के पास जो भी मुझे लगता है बाल मेरे कम हैं, कम नहीं है वो बचपन से है, तो हल्के हाथ से मैं अपने बालों पे oiling करती हूँ माथे पे। आगे के
आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।